देखे इस सरकार कोई UCC लाने की हिम्मत नहीं है, UCC नहीं ला सकते, जो उत्राखन में जो भी UCC लाए वो कहा UCC है, उसमें UCC थोड़ा इसको कहा जाता है, UCC तो वो होगा कि इंडिया में बसने वाले 140 क्रोर आदमी हर किसी का समानता हर काम में, तो उसको कहा जाएगा UCC, ले कुछ इस तरह के कुछ प्रोपार्टी देने में यह सब है, अब पोलीगेमी इसी तरह कुछ चीज़े है, उसमें इंक्लूड है, अदरवाइस कुछ नहीं है, उत्राखन दूपी पहना आया उसको, तो आसाम में भी यह ट्राइ कर रहा था कि UCC लाएंगे, तो मेरे खाल मे UCC ला नहीं सकते हैं, यहां बहुत सारे कास्ट कम्यूटी की लोग है, जो UCC यहां लाके जो करना चाते हैं, वो खुद उनके कम्यूटी में है, आब BGP के फॉलोवर्स वो सब प्रेक्टिस कर रहे हैं, पोलीगेमी की बात कर रहे थे यह जोरोशोर से, BGP के बहुत सारे बहुत सारे लोग है, बहुत सारे कम्यूटी है, जिनके हाँ पोलीगेमी है, आब उसको बेन नहीं कर सकते, इसी तरह और कई चीजे हैं, जिसको संबब नहीं है, इंडिया में इतने कास्ट कम्यूटी के लोग है, और इंडिया का इतना सुंदर एक कॉंस्टिटिशन है, हर किसी को उनका अपने अपने धरम पे रहे के अपना कास्ट कम्यूटी के जो कस्टम है, कल्चर है, सिविलाजेशन है, उसको अपनाते हुए, उसको चलने का रास्ता इंडिया के कॉंस्टिशन ने दे रखा है, और उसमें बढ़िया है, उसमें फीडम अफ फैथ है, अपनाते हैं, यह सब चीजें इंडिया के कॉंस्टिशन में हैं, तो उसको नहीं बातिल कर सकते, यह इनका सामने इलेक्शन है, सिर्फ यह धंदा बाजी है, मुसलमान को टार्गेट करना, किसी कम्यूटी को टार्गेट करना, यह इनका लक्ष है, इसलिए आसाम में देख इसलिए अभी असाम मुसलिम मेरिजेज और डिवोर्स एक्ट 1935 का जो है, उसको यह रिपील कर रहा है, यह केबिनेट ने कल यह डिसीजन लिया है, केबिनेट को आसाम केबिनेट को यह हक कहा है, कि इंडिया का कॉंस्टिशन ने एक राइट किसी कम्यूटी किसी धरम के ल इंडिया किया है, उसी हिसाब से होगा, आसाम केबिनेट ना उसको बातिल कर सकते हैं, ना उसमें कोई अडिशन कर सकता है, तो इनका यह खुद जानते हैं, भैकब होना है, आप यह एलेक्शन है सामने, लोग को टोपी पहनाने का एक एनका यह है, इस से ज्यादा मैं नही कि फॉल्प, मुसलिम मैं रिजस्टर्स, उनको रिविले करने के लिए гр me Q 2 लाख रुपे सरकार के तरफ से, जोंको आफ्टार का बपिलिआ हुदी से तो, कि इसको क्या दे रहे नहीं दे रहे यह मसला नहीं है कि इसको 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, इंडिया का कस्टिटिशन जो एलाव कर रखा है उसमें आसाम के कबिनेट को किसे हख दिया है कि तुम रातो रात उसमों केबिनेट में लागे डिसिजन ले ले लो और उसको बातिल कर दो उसको रिपील कर दो इनको यह हख ही नहीं बनता और यहां कुछ बहाना किया है आप देखें उसको लाने दीजे केबिनेट ने क्या अभी तो बाते बाहर आ रहे ही कि केबिनेट ने डिसिजन लिया है किसको रिपील किया है क्या ला रहे है क्या ला रहे है क्या ला रहे है क्या ला रहे है कि नहीं ला रहे है अगर कुछ बिल लगाने की बात कर रहे थे, बहुत नाच रहे थे, उस पे वो नहीं कर रहे चीज़, चुके उन पे गिर रहे थे, अब ये ज्यादा प्रिक्टिस उन में होता है, यूशी सी लाएंगे तो उनके अंदर इतने आपस में बीज़ेभी के फालोवर्स के अंदर इतना मारा मारी ह होगा कि वो हिम्मत उनको नहीं हुई, इसलिए अब चलो कुछ कर लेते हैं, इसलिए अगर केबिनेट ने ये फैसला लिया है, तो हम उसको लाने दिजे, क्या डिसिजन लिया है, वो बाहर आएगा, अगर उसको बिदान सभा में वो ले करते हैं, कोई बिल लाते हैं, अगर कंस्टीशन के मताविक होगा, तो कुई बात नहीं है, अगर इंडिया का आई दस्तूर के मताविक होगा, कंस्टीशन के मताविक कुछ होगा, तो फिर उस पर कुछ बात करना ही नहीं, ठीक है.